हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज फिर हम सीखेंगे प्रतिशत में एक अन्य टाइप के सवालों को जो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनसे क्वेश्चन बनते रहे हैं। और वह अन्य टाइप इस प्रकार है, हम इस तरीके से क्वेश्चन में आता है या पूछा जाता है कि यदि कोई व्यक्ति अपने आय का एम प्रतिशत भोजन पर, एम कोई भी संख्या हो सकती है, एन प्रतिशत वस्त्र पर तथा एम पी प्रतिशत मनोरंजन पर खर्च कर कर एक्स रुपए बचा लेता है, तो उसकी मासिक आय हमें बतानी होती है क्या होती है। तो दोस्तों, उसके लिए एक सरल सा फॉर्मूला होता है मासिक आय बताने के लिए। जैसे हमें इस तरीके से कभी भी सवाल आता है कि प्रतिशत में दिया है कि भोजन, वस्त्र, यहाँ कुछ भी हो सकता है उसका जो खर्च हो, यहाँ यातायात भी हो सकता है, अन्य साधन भी होते हैं जिस पे वह खर्च कर रहा है और वह पैसे बचा भी रहा है, और हमें मासिक आय बतानी है, तो उसके लिए एक सरल सा फॉर्मूला ये देखिए। आपको क्या करना है, फॉर्मूला है हंड्रेड अपॉन फिर हंड्रेड है, उसके बाद आपको करना है माइनस। इसके बाद दोस्तों आपको जितने भी प्रतिशत में उसने जो व्यय किया है, आय में जो भी खर्च किया है उसने प्रतिशत में, उन सबको आपको जोड़ देना है। यहाँ पर देखिए एम एन पी खर्च किया तो एम प्रतिशत एन ले लिया और इस साथ में पी भी ले लिया। इसके बाद आपको इसमें गुणा कर देना है जितनी उसने बचत की है, मतलब एक्स। तो आपको ये फॉर्मूला सरल सा याद रख लेना है, hundred upon hundred minus M plus N plus P into X. X आपका यहाँ पर बचत है। इससे चलिए दोस्तों कुछ सवाल करते हैं जिससे आप समझ जाएंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन ध्यान से देखें दोस्तों, ये क्वेश्चन आते हैं SSC RAILWAY में। जैसे कि पहला सवाल लिया है कि कोई व्यक्ति है चमन लाल, उसने अपनी मासिक आय का 20 प्रतिशत भोजन पर, 30 प्रतिशत वस्त्र पर, 15 प्रतिशत मनोरंजन पर खर्च करने के बाद वह सात सौ रुपये बचा लेता है, तो उसकी मासिक आय आपको बतानी है। तो आपको फॉर्मूला याद ही है, यहाँ पर हमारे लिए एम एन पी ये सब दिया हुआ है, आप फॉर्मूले में आप रख दीजिए। तो देखिए करते हैं, इसकी आय निकालते हैं मासिक। फॉर्मूला इजी है, आपको यहाँ हंड्रेड लिखना है ऊपर, फिर नीचे हंड्रेड लिख लेना है, फिर माइनस कर देना है और जो भी उसने खर्चा किया है वह जोड़ देना है। यहाँ के यहाँ बीस प्रतिशत, फिर तीस प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत, जो भी खर्च किया है दोस्तों वो आपको यहाँ जोड़ देना है और उसमें गुणा कर देना है जो उसने बचाया है। तो बस सात सौ रुपये बचाया है, यहाँ पे आप गुणा कर दीजिए। अब आप इसको हल कर दीजिए, सौ रहेगा, यहाँ पर सौ हो जाएगा, माइनस आप इनको जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, ये रहेगा पाँच का पाँच ही रहेगा और ये हो जाएगा एक और तीन चार और दो छः, ये हो जाएगा पैंसठ।
इसके बाद आपका गुणा में यहाँ उसकी बचा हुआ है। अब आगे और हल कर दें, यहाँ हो जाएगा हंड्रेड और हंड्रेड में से जब सिक्सटी फाइव घटेंगे तो आपको यहाँ मिल जाएगा थर्टी फाइव और गुणा होगा सात सौ का। अब आप इसको यहाँ से काट सकते हैं, सात से कट जाएगा, देखिए सात से एक बार कट जाएगा मतलब सौ बार, और सात से पाँच बार, सात पाँच पैंतीस होते, पाँच से एक कट जाएगा सौ, पाँच दूनी दस, बीस बार। हमें सॉरी यहाँ में मिल गया हंड्रेड इंटू ट्वेंटी, बीस का गुणा सौ में होगा तो ये हो जाएगा दो हज़ार, दो हज़ार रुपये इसकी मासिक आय होगी। तो देखा दोस्तों आपने इस फॉर्मूले से कितने जल्द से जल्द आप आंसर निकाल सकते हैं। चलिए एक सवाल और कर लेते हैं और क्लियर हो जाएगा आपको। कोई जयंत नाम का व्यक्ति है, अपनी मासिक आय का बारह प्रतिशत मनोरंजन पे खर्च कर रहा है, अठारह प्रतिशत यातायात पे और पच्चीस प्रतिशत वस्त्र पे खर्च कर रहा है और अंत में एक हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये बचा ले जा रहा है, तो उसकी मासिक आय क्या होगी? वही फॉर्मूला है, आय निकाल ली है मासिक, हंड्रेड फिर नीचे हंड्रेड माइनस हमें यहाँ पर पूरे खर्चों को उसको जोड़ देना है, उसने जो जो भी खर्च किया है, तो यहाँ बारह प्रतिशत जोड़िए, अठारह यातायात का, और यहाँ जोड़ दीजिए आप पच्चीस प्रतिशत वस्त्रों पर, और यहाँ गुणा कर देंगे हम उसकी बचत का, पंद्रह पचहत्तर एक हज़ार पाँच सौ पचहत्तर। अब आप इसको जल्द से जल्द हल कर दीजिए, हंड्रेड अपॉन हंड्रेड माइनस यहाँ ये सब जुड़ जाएंगे, ये देखिए आठ और दो दस हो जाएंगे और पाँच पंद्रह हो गया, हासिल की एक बचेगी, ये एक बचेगा, तो दो और एक तीन और एक चार और ये बचा हुआ पाँच, पचपन, और यहाँ गुणा हो जाएगा पंद्रह पचहत्तर उसकी बचत से। यहाँ पर हमें दोस्तों पूरे खर्चे जोड़ने हैं जो भी वहाँ कर रहा है, और यहाँ पर बचत लिखनी है। इसके बाद देखिए क्या हो जाएगा, हंड्रेड अपॉन जब सौ में से पचपन घटेंगे तो मिल जाएगा पैंतालीस और गुणा हो जाएगा पंद्रह पचहत्तर का। अब देखिए कितने से पाँच से कट जाएगा ये, पाँच नाम नौ बार पैंतालीस और पाँच से एक कट जाएगा, पाँच त्रि पंद्रह, सात आया, पाँच एकम पाँच, तो दो बचा सात हुआ, और यहाँ हो गया पंद्रह, तो पाँच त्रि हो जाएगा, सॉरी पाँच त्रि हुआ पंद्रह, पाँच एकम पाँच और पचम पच्चीस, तीन सौ पंद्रह बार यह कट जाएगा। उसके बाद फिर ये आपका तीन से कट जाएगा, तीन तिरका नौ, तीन से कटेगा ये एक बार, तीन एकम तीन, यहाँ आ जाएगा शून्य और तीन पाँच पंद्रह, फिर से तीन से कट जाएगा, तीन एकम तीन, ये हो जाएगा तीन तिरका नौ बचा एक, तो तीन पाँच पंद्रह। अब इनका आपस में गुणा आ जाएगा सौ और पैंतीस का, हंड्रेड इंटू थर्टी फाइव, तो ये हो जाएगा तीन हज़ार पाँच सौ रुपये इसकी मासिक आय होगी। तो देखा दोस्तों, आप ऐसे ही इस फॉर्मूले के ज़रिए और सवालों की प्रैक्टिस कीजिए, आप ये सवाल जल्द से जल्द आ जाएंगे और आपको ये फॉर्मूला भी ईजिली याद हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आने वाले वीडियोस में और Percentage पर आधारित सवाल करेंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.